Hello, good morning everyone, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम अच्छी हूँ। तो आज है दिन थर्सडे और अभी टाइम हो रहा है सुबह के नौ और यहाँ पर हो रही है फ्रेंड्स मेरी मॉर्निंग की पूजा। बस मैंने आज सोचा कि व्लॉग बनाना है मुझे, क्योंकि दो दिन से ऐसा हो रहा है ना कि व्लॉग का सोच रही हूँ लेकिन नहीं बना पा रही थी। एक्चुअली ये है ना रीज़न कि स्माइली के ना अभी क्लास टेस्ट चल रहे हैं इस टाइम, और वो भी कंटिन्यू, बिल्कुल भी मतलब बीच में हॉलीडे भी नहीं है, तो पूरा दिन मेरा ना इसमें निकल जाता है। ये स्कूल जाती है उस टाइम मैं इसके पेपर बनाती हूँ, क्लास टेस्ट वगैरह, और फिर जिस टाइम रहती है थोड़ा बहुत पढ़ाई, फिर घर के काम, तो मैं बस नहीं कर पा रही थी मैंने। लेकिन आज सोचा कि नहीं, अब तो व्लॉग बनाना है। आज तो बस सुबह से नहा धो के रेडी हो गई हूँ और अपने दिन की शुरुआत पूजा से हो रही है मेरी। तो यहाँ पे मैं अपनी पूजा कर रही हूँ सुबह की आरती वगैरह। तो ये हो चुकी है फ्रेंड्स मेरी मॉर्निंग की पूजा। और आज मैं स्माइली को जगाने वाली नहीं हूँ क्योंकि वो थोड़ा देर तक पढ़ी पढ़ाया था मैंने उसको रात को, तो आज ट्यूशन नहीं भेजूँगी मैं उसको।
हेलो, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स अभी अभी बज चुके हैं पौने बारह का टाइम हो गया है और स्माइली को भेजना है स्कूल। और मैं अपना ब्लॉग आज सुबह से मैंने पूजा वूजा करी, उसके बाद फिर मैं शेयर नहीं कर पाई हूँ क्योंकि मैं स्माइली को पढ़ा रही थी। इसका है टेस्ट आज, अभी टेस्ट चल रहे हैं क्लास टेस्ट, उसके बाद तुरंत ही फिर एग्जाम स्टार्ट है होली के बाद से, तो वही चल रहा है। और इसका क्या है ना, थोड़ा भूलने की बीमारी है, घर से सारा याद करके जाती है सारा, मतलब इतना कि इसको बिल्कुल भी कोई ऐसा नहीं कि इसको कुछ नहीं आता है, सारा पूरा पेपर मैं इसको करवाती हूँ, स्कूल जाके इसको खाली छोड़ के आती है ये, तो वो मिस्टेक हो जाती है। इसको मैं वही पढ़ा रही थी अभी, तो मेरा दिन ऐसे निकल गया। अभी मेरा खाना भी मुझे बनाना है, ये स्कूल निकलेगी इसके बाद ही बनाऊंगी मैं खाना वगैरह। अभी इसी को कर रही थी, तो अभी इसको नहलाना भी है सुबह। आज इसको ट्यूशन नहीं भेजा था, मुझे लगा शायद ये सो नहीं पा रही है, इसकी नींद पूरी नहीं हो रही है इसलिए भूल रही है, ये नहीं लिख पा रही है स्कूल में। तो आज मैंने इसको ट्यूशन भी नहीं भेजा और मैंने कहा अच्छे से सो लेगी, तो ये दस सवा दस तक सोई है आज। तो सोकर उठी है, उसके बाद नाश्ता वास्ता किया, ब्रश करके फिर मैंने इसको, अभी मैं इसको लेके बैठी थी तब से तब से ड्राइंग भी है क्योंकि उस पेपर में आज है कॉन्वर्सेशन का, तो वही करा रही हूँ। और जब बच्चे करते नहीं है ना, हर हम हम इतनी मेहनत करें इनके पीछे। मैं दो दिन से ना अपना ब्लॉग भी नहीं बना रही हूँ, आज बनाने बैठी हूँ। आज मैंने कहा थोड़ा अब तो क्या डालूँ, फिर समझ भी नहीं आ रहा था मुझे, फिर बहुत दिमाग खराब हो रहा है जब, और ऊपर से कल एग्जाम पेपर देखे तो और दिमाग खराब हो गया। कल आके पिटी है, स्कूल से आई है तो मार खाई थी।
देखो शैतान निकलो, रखो उसको उधर, रखो रखो उधर रखो, दद्दू का है ना वो। खाओ जल्दी जल्दी, अभी खिला रही हूँ, फिर बारह बजने वाले हैं। देखो ऐसे काम करती है ये, सब लोग देख रहे हैं। हाँ क्या, जल्दी से खाओ, दूध पियो, फटाफट से नहाना है अभी। नहलाने के बाद नहीं खिला सकते, पूरी खराब हो जाएगी। एंड टाइम पे नहलाना पड़ता है स्कूल के लिए कि बस नहाए धोए कपड़े पहने और सीधा निकले। पहले से अगर नहला धुला दो तो फिर वो वैसी हो जाना है उसको, शैतान इतना है। खाओ जल्दी से, बस खेलने में दिमाग रहता है, पढ़ने में नहीं रहता है बिल्कुल भी। चलिए इसको भेजने के बाद मिल पाऊंगी मैं आप लोगों से आराम से।
तो गाइस स्माइली को खाना वाना खिलाया, उसके बाद फिर उसको नहला के अब यहाँ पे पहना रही हूँ यूनिफॉर्म वगैरह तैयार कर रही हूँ। और बालों में क्लेचर देखो आप कौन सा लगा के बैठी है, ये पूरे बाल खुले हैं, बस पीछे क्लेचर लगा है, कुछ भी करती रहती है। तो बस इसको अभी मैं चुटिया वगैरह बना देती हूँ, शूज़ वगैरह पहना के, मतलब पूरा रेडी करके उसके बाद बनाऊंगी इसका चीज़ पराठा, क्योंकि आज तो सब्जी बनी भी नहीं है अभी। और एक्चुअली क्या है ना, ये बनाओ भी ना तो भी नहीं खाती है सब्जियां, तो उसको पसंद ही नहीं है। बस सिर्फ आलू खाएगी घर में है तो दाल खाएगी, दाल स्कूल में तो लंच में पैक भी नहीं कर सकते। तो ऐसे ही पराठा वगैरह, कभी आलू का, कभी कुछ सैंडविच और डोसा वगैरह, यही सब रखते रहते हैं। तो फ़िलहाल इसको मैंने रेडी कर दिया है।
हेलो फ्रेंड्स, तो अभी स्माइली चली गई है स्कूल, आधा घंटा हो गया है स्माइली को गए हुए। उसके बाद फिर मैंने जो है दलिया वलिया खाया, भूख लगी थी क्योंकि सुबह हल्का फुल्का नाश्ता किया था, सोचा खाना बनाऊंगी, फिर उसको पढ़ाने बैठ गई ऐसे, तो फिर मैंने खाना बनाया नहीं। स्माइली को लंच के लिए चीज़ पराठा दे दिया था और वो भी दलिया खा के चली गई थी। और अभी मैं बनाने जा रही हूँ बैगन का भरता। तो मैंने एक बैगन लिया है, इसका मैं भरता बनाने जा रही हूँ, तो वही तैयारी कर रही थी। देखिए यहाँ पे लहसुन छीले हैं चार पांच।
तो बैगन का भरता बनाने के लिए ना चार पांच अभी छोटे ये लहसुन छीले हैं, क्योंकि बैगन में लगाना है। और मीडियम साइज़ का बैगन है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, ज़्यादा छोटा भी नहीं है। तो बस इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाना पड़ता है बैगन में, तो अच्छा रहता है। मतलब ऑयल लगा के और इसके अंदर थोड़ा सा छेद करके और लहसुन ऐसे लगाते हैं। और मेरे हाथ में ही फ़ोन है ना, तो बहुत ज़्यादा हिल रहा है, तो इसलिए दिख नहीं रहा होगा आप लोगों को ठीक से। और बैगन में ना लहसुन इसलिए लगाते हैं क्योंकि इसका जो बादीपन होता है ना, बोलते हैं बैगन जो है ना बादी होता है, तो इसलिए इसमें लहसुन लगाया जाता है, ऐसा बोला जाता है। तो बस वो लगा के मैंने उसको रख दिया है गैस पे। जब भूनती रहूँगी बीच बीच में जा जा के अलटती पलटती रहूँगी गैस पे। और मैंने सोचा जब तक ये रूम साफ़ कर लूँ, क्योंकि यहाँ पे अभी स्माइली थी ना, उसको तैयार व्यार किया, फैल ही जाता है। सुबह सिर्फ झाड़ू वगैरह तो लगा दी थी, लेकिन फिर भी हो जाता है। अभी शूज़ वगैरह पहनाए उसको, धूल मिट्टी थोड़ा हो जाता है। तो बेड का बिस्तर विस्तर सब सही कर रही हूँ। फिर यहाँ पे लगा देती हूँ मैं झाड़ू। और फ़ैन चल रहा था तो वही बंद किया है। और विंडो अगर सामने खुली रहती है ना तो बहुत ज़्यादा रोशनी आती है, फिर व्लॉग में दिखता भी नहीं है ठीक से, तो इसीलिए ये बंद कर दे, क्योंकि बाहर काफ़ी तेज़ धूप निकलती है।
तो बस जल्दी से क्लीनिंग कर लेती हूँ और उसके बाद फिर जाती हूँ किचन में। बैगन का भरता जो है जब तक बैगन भी भुन जाएगा तो बाकी तैयारी करनी है। मटर और प्याज व्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च सब कुछ काट पीट के रखना है और फिर बनाऊंगी बैगन का भरता और रोटी। तो यहाँ लग चुकी है मेरी झाड़ू और अब मैं आ गई हूँ किचन में। अब मैं बना लेती हूँ यहाँ पे बैगन का भरता। झाड़ू लगाने के बाद बैगन तो भुन गया, जब तक मैंने देखो यहाँ पे सब कुछ काट पीट के रख लिया है, लहसुन, अदरक, प्याज सारी तैयारी कर ली है। बस मैं तड़का तड़का लगा रही हूँ इसका। तो बस यहाँ पे मैंने तेल गरम हो गया है, इसमें डाला हींग, जीरा, कड़ी पत्ता और मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ फ़िलहाल आप लोगों के साथ बैगन का भरता। बट क्या है, कभी कभी थोड़ा सा ना मतलब सबका डिफरेंट तरीका भी होता है बनाने का। और जिस दिन बैगन का भरता बनाओ, देखो गैस की हालत देखो साइड में दिख रहा होगा, पूरा बेकार हो जाती है गैस भी। तो फ़िलहाल यहाँ पे मैंने सब कुछ डाल दिया है, प्याज भी डाल दी है। जैसे ही प्याज यहाँ पे अच्छी सी हो जाएगी, ब्राउन हो जाएगी, फिर इसमें टमाटर डालूंगी। तो टमाटर अभी मैंने कट नहीं किए हैं, तो दो यहाँ पे टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, और एक इससे बड़ा लिया था पहले, पूरा ख़राब निकला है वो, तो उसको मैंने अलग कर दिया। इसलिए सबसे पहले बीच में से कट करके देखा है कि कहीं ख़राब तो नहीं है। तो बस फटाफट से कट कर लेती हूँ इनको। और लोहे के बर्तन में ना सब्जी और भरता कुछ भी बनाओ बहुत अच्छा बनता है। ये लोहे का मैं इसमें अक्सर बनाती हूँ सब्जियाँ, तो बहुत टेस्टी बनती हैं। तो आज इसी में बना रही हूँ बैगन का भरता। और प्याज और जल्दी गर्म होता है, तो प्याज देखो फटाफट हो चुकी है ब्राउन। अब इसमें मैं टमाटर डाल देती हूँ, उसके बाद साथ ही मैं मटर डाल दूँगी। तो टमाटर और मटर वगैरह जो है पकते रहेंगे एक साथ में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं डाल देती हूँ अब सारे मसाले, हल्दी, नमक, मिर्च, धनिया जो भी है, गरम मसाला, सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी हैं। और उसके बाद यहाँ पे नमक डाल दूँगी। और ये पन्नी में थोड़ा सा नया मसाला मंगवाया था, वो भी थोड़ा सा डाल दिया है इसमें। और उसके बाद नमक डालूँगी ताकि जल्दी से ना अच्छी सारी सब्जियाँ जो है ना वो टमाटर मटर ये सब अच्छे से पक जाएगा, क्योंकि नमक से थोड़ा जल्दी पक जाता है। तो बस डाल दिया है और स्लो फ्लेम में आराम से पकता रहेगा। और जब पकेगा उसके बाद ही यहाँ पे बैगन जो है वो भी मैंने तैयार करके रख लिया है, छिलका विलका निकाल के उसका। तो बस जब तक ये सारी चीज़ें होंगी स्लो फ्लेम पर रखूँगी इसको, तब तक मेरा आटा भी लगा के मैं तैयार कर लूँगी। और पहले मैं बनाने वाली थी भाकरी, ज्वार के आटे की बनती है जो, ज्वार के आटे की रोटी, उसको भाकरी बोलते हैं, तो वही बनाने वाली थी मैं। लेकिन इसलिए मैंने सुबह आटा लगाया नहीं था ज़्यादा, थोड़ा सा लगाया था। पापा जी ऑफिस ले गए थे रोटियाँ, और स्माइली के लिए पराठे के लिए लंच वंच के लिए थोड़ा सा आटा गूँथा था। देखिए बचा हुआ है परात में थोड़ा सा, बाकी आटा फिर अभी मैंने नॉर्मल आटा ही गूँथ लिया है, क्योंकि मैंने वो कैंसिल कर दिया फिर ज्वार के आटे की भाकरी बनाना। पहले मैं सोच रही थी बैगन के भरते के साथ बनाऊंगी, फिर लेट इतना हो गया, उसमें भी थोड़ा टाइम लगेगा, उसको बड़े आराम आराम से बनाना पड़ता है और रोटियां थोड़ा जल्दी बन जाती हैं, तो इसलिए फिर मैंने कैंसिल कर दिया।
और यहाँ पे मैंने बैगन के भरते में बैगन डाल दिया है। उसके बाद थोड़ा डाला है दही। दही से ना इसका टेस्ट जो है ना वो बहुत अच्छा हो जाता है, काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। तो उसके बाद दही डालने के बाद यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा मैगी मसाला, इससे भी अच्छा टेस्ट आ जाएगा। और बस अब बन के तैयार है हमारा बैगन का भरता गर्मा गर्म। इसमें डालनी है हरी धनिया, तो बस वही मैं यहाँ पे काट रही हूँ, धो के काट के बस हरा धनिया डाल के और गैस को कर देती हूँ बंद। और फिर निकालती हूँ एक कटोरी में गर्मा गर्म बैगन का भरता। देखो कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ है और अच्छा भी लगता है। कोई भी मतलब मौसम में बैगन का भरता तो हमेशा ही अच्छा लगता है फ़िलहाल। तो हरा धनिया भी डल चुका है, निकाल लेते हैं इसको एक कटोरी में और फिर दिखाते हैं। ये देखो एक कटोरी में सर्व कर लिया, कितना अच्छा लग रहा है देखने में और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है।
तो फ्रेंड्स हमारा बैगन का भरता बनके तैयार हो चुका है। यहाँ बना रही हूँ मैं अभी रोटियाँ खाने के लिए। भूख नहीं लग रही, लेकिन आज पता नहीं क्यों दलिया खा लिया ना तो पेट भर गया, उसके अभी इच्छा नहीं हो रही खाने की, लेकिन बैगन का भरता बनाए तो थोड़ा मन करने लग गया खाने का, तो बस खाएंगे अब खाना। स्माइली आएगी स्कूल से चार बजे तक, जब तक खा पी कर कुछ हो गया। और जब मैं ब्लॉग बना रही हूँ बाहर से बहुत शोर आ रहा होगा गाड़ियों का, इसलिए आता है क्योंकि ये रोड के किनारे किचन पड़ती है ना और साइड में उधर रोड है, तो वहाँ से बहुत ज़्यादा शोर इसलिए आता है। तो फ्रेंड्स खाना वाना सबका हो चुका है। स्माइली थोड़ी देर में आएगी, अभी तो आने में फ़िलहाल एक घंटा बाकी, तीन बजे हैं। खा पी कर सब फ्री हो गई हूँ मैं, और मैंने सोचा कि थोड़ा सा आराम कर लिया जाए, फिर मिलती हूँ मैं आप लोगों से। आ गए? ये बोतल हाथ में क्यों लेके आ रही हो, बैग में क्यों नहीं रखी है?
हाथ में ले जाऊंगी।
हाँ उतारो उतारो बैग उतारो। तो फ्रेंड्स स्माइली स्कूल से आ चुकी है और स्माइली का हो गया है टेस्ट पेपर। आज मैं थोड़ी सी सेटिस्फाई हुई स्माइली से, इतना मेहनत कराने के बाद आज थोड़ा पेपर अच्छा करके आई। फिर बच्चे हल्की फुल्की मिस्टेक तो करते ही हैं, बट क्वेश्चन आंसर ये देखो मतलब लिख कर आई है सारे माई। तो फ्रेंड्स शाम के बज चुके हैं पाँच और मैं अपने ब्लॉग को यहीं पर एंड करती हूँ क्योंकि मुझे अभी एडिटिंग करना है। मैं सोच रही हूँ दो तीन दिन से ब्लॉग नहीं डाला, तो जल्दी से इस ब्लॉग को एंड करके, मतलब <laughs> यहीं एंड करके और आज ही इसको अपलोड करूँ। एडिटिंग करने में भी टाइम लगेगा।
कैसा आप सब? अभी मैंने पूरा मैंने पराठी पराठिया में आपको मैं मतलब मैं ना आपको ड्रॉप मतलब मैं आपको रैंक स्पेलिंग बताऊं, सी नहीं आर, मेरे को बता दी, C R I R A I N रे पता चला ना।
हाँ जल्दी जल्दी बोलो। हाँ हाँ बाद में rain. हाँ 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 बिल्कुल। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू ब्लॉग में। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना। <laughs> चलो बाय।